अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आज हम चैप्टर नंबर सेवन स्टार्ट करने जा रहे हैं अपनी कैलकुलस का। इसका नाम है प्लेन कर्व्स टू और इस चैप्टर में सबसे पहला टॉपिक है Asymptotes, ठीक है? तो इस Asymptote को पहले हम देख लेते हैं कि इसकी डेफिनेशन क्या है। ये टॉपिक हम पहले भी पढ़ चुके हैं चैप्टर नंबर सिक्स में। उसमें हमने बहुत ज़्यादा इसको प्रॉपरली डिस नहीं पढ़ा था, छोटा सा टॉपिक था। तो अब हम इसको प्रॉपरली डिस्कस करेंगे कि Asymptotes क्या होते हैं और पोलर कर्व कर्व में क्या होते हैं और अगर इसको हम कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम में कोई कर्व हो तो उसको किस तरह से लेंगे, ठीक है? तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमारे पास डेफिनेशन आ जाती है Asymptotes की। According to the definition asymptote हमारे पास एक ऐसी स्ट्रेट लाइन होती है किसी भी कर्व के ऊपर जिसको हम अगर हम डिस्टेंस लें किसी भी, हमारे पास Asymptote का डिस्टेंस जो है, जैसे जैसे हम कर्व में आगे इन्फिनिटी की तरफ बढ़ते जाएंगे, चाहे एक्स एक्सिस की तरफ बढ़ें चाहे वाई एक्सिस की तरफ बढ़ें, तो ये जो हमारे पास कर्व का डिस्टेंस है ये ज़ीरो को अप्रोच करता जाएगा, ठीक है। तो पहले हम डिफाइन करते हैं, फिर मैं आपको एक्सप्लेन करती हूँ। A straight line L is called an asymptote of a curve C if the distance between L यानी Asymptote के और जो मेन कर्व है उसके दरमियान जो डिस्टेंस है अप्रोचेस ज़ीरो, ज़ीरो पे चला जाता है। As the distance moved along L from some fixed point tends to infinity. जैसे जैसे किसी फिक्स पॉइंट से गिवन कर्व का जो एल का डिस्टेंस है वो एल का डिस्टेंस जैसे जैसे इन्फिनिटी की तरफ जाएगा किसी भी फिक्स पॉइंट के लिहाज से एल का जो डिस्टेंस है सी से वो ज़ीरो यानी एल जो है वो सी के करीब आता जाएगा। तो हमारे पास वो जो एल के लाइन कहलाएगी वो Asymptote होगा, ठीक है। अब इस Asymptote की डेफिनेशन को अगर हम समझना चाहते हैं तो उसके लिए हम ये कुछ एग्जांपल्स लेते हैं। अब कंसिडर करें कि हमारे पास ये जो ब्लैक लाइन है ये कर्व सी है, ठीक है। तो इसके ऊपर हमने ये दो लाइंस ब्लू वाली ड्रॉ की हैं, ये दोनों लाइंस इसकी Asymptote होगी। उसकी वजह ये है कि ये जो दोनों स्ट्रेट लाइंस हैं, जैसे जैसे हमारे पास ये जो गिवन कर्व सी है ये आगे बढ़ती जाएगी, ये एक पॉइंट पे आके दोनों लाइंस एक दूसरे को मीट कर जाएंगी, ठीक है। इसका मतलब हुआ कि इन दोनों के दरमियान जो डिस्टेंस है वो ज़ीरो हो जाएगा। इसी तरह यहाँ नीचे से भी इस वाली गिवन लाइन का भी जैसे जैसे एक्स जो है यहाँ पे जैसे जैसे जो कर्व है वो इन्फिनिटी नेगेटिव इन्फिनिटी की तरफ बढ़ेगी, ये वाली जो गिवन लाइन है ये भी इस, इस कर्व सी को एल टू भी कर्व सी को जो है वो मीट कर जाएगी, ठीक है। यहाँ पे दो लाइंस हो गई। इसी तरह हम एक और एग्जांपल लेते हैं। फॉर एग्जांपल ये कर्व सी हमारे पास Asymptote, सॉरी गिवन कर्व है, ठीक है। तो हमारे पास इसके अंदर ये जो हमारे पास वाई एक्सिस आ रहा है, जैसे जैसे हमारे पास कर्व आगे बढ़ेगी, कर्व ने इस साइड पे भी ऊपर की तरफ भी आगे बढ़ना है, यहाँ नीचे वाली साइड से भी आगे बढ़ना है। नीचे वाली साइड से जब कर्व आगे जाएगी तो ये दूर होती जा रही है, इसके करीब कोई लाइन नहीं पड़ी हुई। लेकिन जब ये ऊपर वाली साइड से आगे जा रही है तो अगर हम देखें कि ये जैसे जैसे ऊपर चलती जाएगी वैसे वैसे ये जो गिवन कर्व है ये वाई एक्सिस के करीब आती जाएगी। अब वाई एक्सिस के करीब आने का मतलब हुआ कि x is equal to zero इसका Asymptote आ गया, ठीक है। इसी तरह नेक्स्ट हम लेते हैं ये वाली गिवन कर्व है फॉर एग्जांपल सी, ये ये वाली जो गिवन कर्व है ये एक्स एक्सिस के करीब आती जाएगी, ठीक है। जैसे जैसे हमारे पास ये कर्व अब आगे बढ़ाते जाएँ, यहाँ तो हमने एक फिक्स पॉइंट तक इसको बनाया, लेकिन इसको हम आगे भी तो बना सकते हैं। तो जैसे जैसे हम आगे जाते जा रहे हैं, हम इन्फिनिटी की तरफ जा रहे हैं, ये हमारी गिवन कर्व जो है वो एक्स एक्सिस के साथ किसी ना किसी पॉइंट पे जाके टच कर जाएगी, ठीक है। तो इसका हमारे पास एक्स एक्सिस Asymptote बन गया, तो इसकी इक्वेशन बन गई y equal to zero, ठीक है। सिमिलरली ये जो दो लाइंस हमने लगाई थी, इन दोनों में हमारे पास एल वन एल टू की कोई इक्वेशन होगी, y is equal to, जैसे स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन हमने पढ़ी है एम एक्स प्लस सी होती है, तो हमारे पास एल वन के केस में M one x plus C one और एल टू के केस में M two x plus C two हो जाएगी, ठीक है। अब हम आगे देखते हैं कि Asymptotes कितनी टाइप्स के होते हैं और उनको किस तरह से फाइंड करना है। सबसे पहले हम देख रहे हैं कि Asymptote जो है वो टोटल थ्री टाइप्स के होंगे, ठीक है। सबसे पहली टाइप इसमें हम ले लेते हैं कि वर्टिकल Asymptote. वर्टिकल नाम से पता चल रहा है, वर्टिकल लाइन हम बोलते हैं वाई एक्सिस के पैरेलल लाइन को, ठीक है। तो इसका मतलब हुआ कि जैसे जैसे वाई एक्सिस वाली लाइन या वाई आगे बढ़ता जाएगा, इन अदर वर्ड्स जैसे जैसे वाई पॉजिटिव इन्फिनिटी या माइनस इन्फिनिटी की तरफ जाता जाएगा, ठीक है, तो हमारे पास एक्स की जो वैल्यू है वो किसी ए की तरफ जाती जाएगी, इन अदर वर्ड्स एक्स की वैल्यू ए के बराबर आ जाएगी। जैसे कि ये वाली कर्व है सी, ठीक है, जैसे जैसे हम ऊपर जा रहे हैं, ऊपर जाने का मतलब है वाई इन्फिनिटी को अप्रोच कर रहा है, जैसे जैसे हम नीचे को आ रहे हैं it means कि वाई जो है वो माइनस इन्फिनिटी को अप्रोच कर रहा है, ठीक है। तो जैसे जैसे हम ऊपर को जा रहे हैं तो हमारे पास ये जो गिवन कर्व सी है ये x is equal to a जो मैंने लाइन बनाई है इसके करीब आता जा रहा है, ठीक है। इसका मतलब ये हुआ कि x is equal to a इसका Asymptote है, और ये जो हमारे पास Asymptote जिसमें हम y axis को इन्फिनिटी रख रहे हैं, y वाली वैल्यू को, वो हमारे पास वर्टिकल Asymptote कहलाएगा, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास हॉरिजॉन्टल Asymptote है। हॉरिजॉन्टल Asymptote अगेन नाम से पता है कि हॉरिजॉन्टल लाइन जो होती है वो एक्स एक्सिस के पैरेलल लाइन को हम हॉरिजॉन्टल लाइन बोलते हैं। फॉर एग्जांपल हमारे पास अगर यहाँ पे ये एक्स एक्सिस है एंड ये वाई एक्सिस है, तो हमारे पास इसमें जैसे जैसे एक्स जो है वो पॉजिटिव इन्फिनिटी यानी पॉजिटिव इन्फिनिटी की तरफ बढ़ता जाएगा या नेगेटिव इन्फिनिटी की तरफ बढ़ता जाएगा, तो हमारे जो गिवन कर्व है वो किसी y इक्वल टू बी के करीब जाती जाएगी या उसको टच कर जाएगी, ठीक है, यानी उसके पैरेलल हो जाएगी। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि यहाँ पे x जो है वो पॉजिटिव इन्फिनिटी की तरफ जैसे जा रहा है, यानी हम इस साइड पे अगर आगे जाएं तो हमारे पास कर्व का डिस्टेंस इस y वाली लाइन से ज़्यादा होता जा रहा है। लेकिन जब x माइनस इन्फिनिटी की तरफ जा रहा है तो हमारे पास जैसे जैसे हम आगे बढ़ रहे हैं हमारे पास ये जो गिवन कर्व c है इसका distance y is equal to b के करीब आता जा रहा है, कम होता जा रहा है, एक पॉइंट पे आके इन दोनों का डिस्टेंस ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है। तो इसका मतलब ये हुआ कि y is equal to b इसका Asymptote है। It is not necessary कि ये दोनों साइड्स की तरफ यानी पॉजिटिव इन्फिनिटी और नेगेटिव इन्फिनिटी दोनों साइड्स की तरफ हमारे पास y के साथ ज़ीरो डिस्टेंस दे, बल्कि ये किसी एक साइड पे भी दे रहा है तो वो Asymptote होगा, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास जो थर्ड टाइप है इसकी, उसको ऑब्लिक Asymptote भी बोला जाता है और स्लांट Asymptote भी कहा जाता है, ठीक है। ऑब्लिक या स्लैंट Asymptote जो है उसमें भी बेसिकली हम हॉरिजॉन्टल लाइन के अलोंग ही देख रहे होते हैं, मींस x को इन्फिनिटी या माइनस इन्फिनिटी लेते हैं। लेकिन अब यहाँ पे डिफरेंस ये आता है कि हमारे पास जो y की वैल्यू है उसमें कॉन्स्टेंट्स इन्वॉल्व हो जाते हैं, y पहले सॉरी वेरिएबल इन्वॉल्व हो जाते हैं। पहले हमारे पास y जो था जस्ट एक कांस्टेंट के बराबर आ रहा था, ठीक है, लेकिन अब y is equal to m x plus c type, यानी y के अंदर x का वेरिएबल आ रहा है या इन अदर वर्ड्स y जो है वो एक स्ट्रेट लाइन दे रहा है, ठीक है। स्ट्रेट लाइन तो वो पीछे भी थी लेकिन उसके अंदर वेरिएबल जस्ट एक ही था। अब हमारे पास जो गिवन Asymptote आएगा उसमें दोनों लाइंस जो हैं वो आ, दोनों वेरिएबल इसमें यूज़ होंगे, ठीक है। इसकी मिसाल आप इस तरह से ले लें जैसे हमने शुरू में एक एग्जांपल ली थी, ये वाली गिवन कर्व है, ठीक है, हम इसको पैराबोला भी बोलते हैं। अब इसके अंदर ये जो एक लाइन मैंने ड्रॉ की है, जैसे जैसे हमारे पास हम आगे इस साइड को आगे जा रहे हैं, एक्स अप्रोचेस टू इन्फिनिटी की तरफ जा रहे हैं, एक पॉइंट आएगा, किसी पॉइंट पे आगे जाके ये दोनों लाइंस आपस में ज़ीरो डिस्टेंस हो जाएगा इनका, या दोनों लाइंस आपस में मीट कर जाएंगी, ठीक है। तो ये y is equal to m x plus c वाली फॉर्म है, ठीक है। और यहाँ पे जहाँ पे ये मीट कर जाएंगी वो ये वाली जो y line है ये हमारा Asymptote कहलाएगा, ठीक है। तो अब हम देखते हैं कि हमने इन Asymptotes को फाइंड कैसे करना है और फिर हम एक्सरसाइज करते हैं। अब हम Exercise 7.1 में क्वेश्चन नंबर 1 है, इसमें उन्होंने कहा हुआ है find the equation of asymptotes, ठीक है। अब इसमें उन्होंने Asymptote की कोई टाइप नहीं लिखी कि वर्टिकल फाइंड करें या हॉरिजॉन्टल करें या ऑब्लिक करें। It means कि हमें ऑल पॉसिबल Asymptotes इसके फाइंड करने हैं, ठीक है। तो पहले हम ये सिंपल क्वेश्चन देखते हैं जिसमें y एक तरफ पड़ा हुआ है और x की सारी टर्म्स दूसरी साइड पर, यानी इक्वेशन इतनी ज़्यादा मिक्स्ड नहीं है, ठीक है। तो इसमें हमें क्या करना है कि आपको सबसे पहले हम फॉर एग्जांपल वर्टिकल Asymptote निकालते हैं। फॉर वर्टिकल Asymptote हमने देखा था कि वर्टिकल के लिए हम y को इन्फिनिटी रखते हैं, या इन अदर वर्ड्स हम वो पॉइंट देखेंगे जहाँ पे y की वैल्यू इन्फिनिटी हो जाए।
तो इस इक्वेशन के अंदर वर्टिकल Asymptotes में y की वैल्यू कब इन्फिनिटी होगी, जब हमारे पास ये जो राइट हैंड साइड है इसके अंदर ये जो गिवन टर्म का डिनोमिनेटर यानी जो बटे में टर्म पड़ी हुई है ये ज़ीरो हो जाएगी, ठीक है। तो इसके लिए it means के हमारे पास पहले आप इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर लें, इसको ऊपर वाले इक्वेशन को ओपन कर लें, x square plus sorry minus four x plus four divided by x square, ठीक है। तो अगर आपके पास अब यहाँ पे न्यूमिनेटर ये जो गिवन इक्वेशन है या गिवन फ्रैक्शन है ये इम्प्रॉपर आ जाए तो पहले आप इसको प्रॉपर फ्रैक्शन में चेंज कर लें, मींस कि ऊपर और नीचे जो सबसे मैक्सिमम पावर है उसके ऊपर डिवाइड कर दें तो आपके पास आ जाएगा। अगर हम इसको मैक्सिमम पावर पे डिवाइड कर देते हैं तो आपके पास क्या टर्म आती है, sorry we have to find the, क्योंकि नीचे हमारे पास इतनी कॉम्प्लिकेटेड इक्वेशन नहीं है तो हमें डिवाइड करने की ज़रूरत नहीं है। आप सिंपली न्यूमिनेटर को पुट कर दें ज़ीरो के बराबर, यहाँ से x की वैल्यू निकालें, ये आपके पास Asymptotes आ गया vertical. So as y approaches to infinity x approaches to zero, so vertical asymptote is x equal to zero, ठीक है। ये हमारे पास वर्टिकल Asymptotes आ गया। नेक्स्ट हमने निकालना है हॉरिजॉन्टल Asymptotes और साथ ही हमने निकालना है ऑब्लिक Asymptotes, ठीक है। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, पहले हम हॉरिजॉन्टल की बात कर लेते हैं। दोनों का मेथड हम सेम ही करेंगे। उसकी वजह ये है कि अगर आपके पास दोनों में x approaches to infinity है, अब यहाँ पे आप देखिए y is equal to equation हम दोबारा लिख लेते हैं, y is equal to x minus two raise to power two divided by x का स्क्वायर। अब क्योंकि हम हॉरिजॉन्टल Asymptotes निकाल रहे हैं, हमने x को इन्फिनिटी अप्रोच करवाना है, तो अब आपके पास ये जो गिवन इक्वेशन है इसको सिंप्लीफाई, क्योंकि x में ये कॉम्प्लिकेटेड है, x में ये सिंप्लीफाई करने वाली इक्वेशन है, तो इसको हम x के लिहाज से ओपन कर लेते हैं कि x का square minus four x plus four divided by x का स्क्वायर, इसको सिंप्लीफाई कर लें, मीन्स एक्स स्क्वायर को हर टर्म पे डिवाइड कर दें। अगर यहाँ पे कोई और टर्म जमा या माइनस हो रही होती तो फिर हम क्या करते हैं, न्यूमिनेटर एंड डिनोमिनेटर हम इन दोनों को मैक्सिमम पावर पे डिवाइड कर देते हैं, ठीक है। तो इसके लिए अब हम ये देखेंगे कि ये आपके पास आता है वन माइनस, ये इक्वेशन आ जाती है one minus four over x plus four by x का स्क्वायर, पुट कर दें या अप्लाई कर दें limit x approaches to infinity on both sides. Y वाली साइड पे क्योंकि x involve नहीं है तो ये y के इक्वल आ जाएगा, वन, वन के अंदर x नहीं है तो हम इसे लिमिट अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है। Limit x approaches to infinity four by x जमा limit x approaches to infinity x का फोर बाय x का स्क्वायर, ठीक है। तो ये बन जाता है one minus four over infinity is zero plus four over infinity is also zero, so it will be equal to one. Y equal to one ये हमारे पास आ गया है इज़ हॉरिजॉन्टल Asymptote, ठीक है। अब इसे हॉरिजॉन्टल Asymptote का को हम लिखेंगे कि as x approaches to infinity y approaches to one, so y equal to one is horizontal asymptote, ठीक है। अब आपने जो नेक्स्ट ऑब्लिक या स्लांट Asymptote निकालना है उसमें भी हमने x को इन्फिनिटी ही अप्रोच करवाना है, लेकिन अब उसका मेथड क्या है हम उसके ऊपर चलते हैं। उसके लिए आपने क्या करना है, नेक्स्ट थर्ड वाला पार्ट है उसमें हम लिखेंगे स्लांट या ऑब्लिक Asymptote. मोस्टली ऑब्लिक का वर्ड इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। अब स्लांट या ऑब्लिक Asymptote में y की फॉर्म होती है एम एक्स प्लस सी, ठीक है। हमारी गिवन इक्वेशन है y is equal to x minus two का स्क्वायर डिवाइडेड बाय x का स्क्वायर, ठीक है। अब ये जो y की इक्वेशन है ये पुट कर दें इसमें, put y equal to m x plus c, तो आपकी गिवन इक्वेशन क्या बन जाती है, m x plus c is equal to x minus two की power two divided by x का स्क्वायर। क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर दें, एम एक्स की power three plus c x का square is equal to x square minus four x plus four. इसको आप simple equal to zero form बना दें, मीन सारी टर्म्स इक्वल के एक तरफ आ जाएं, एम एक्स का क्यूब, ठीक है, plus c minus one x का square plus four x minus four equal to zero, ठीक है। अब ये इक्वेशन बन गई। अब आपको Asymptote निकालने के लिए ये m और c की वैल्यू निकालनी है, ठीक है। उसके लिए आप क्या करेंगे, आप हाईएस्ट पावर से स्टार्ट करेंगे, हाईएस्ट पावर को के ऊपर डिवाइड करेंगे पूरी इक्वेशन को, ठीक है। तो सबसे पहले हम डिवाइड करते हैं बाय एक्स का क्यूब, ठीक है। पूरी इक्वेशन को एक्स क्यूब पर डिवाइड कर दें, ये आ जाएगा m plus c minus one over x, four over x का स्क्वायर, फोर ओवर एक्स का cube equal to zero. And after division you have to apply limit x approaches to infinity. Apply limit x approaches to infinity on both sides. तो यहाँ से m बचेगा, बाकी तीनों टर्म्स ज़ीरो हो जाएंगी, इक्वल टू ज़ीरो। M की वैल्यू किसके बराबर आ गई है यहाँ पे? ज़ीरो के, ठीक है। तो it means कि हमारे पास यहाँ पे m अब ज़ीरो आ गया। अब आप अगर इस गिवन इक्वेशन में m को ज़ीरो पुट कर दें, इसको हम नाम दे देते हैं इक्वेशन नंबर ए का। इक्वेशन ए क्या बन जाती है, उसमें m को ज़ीरो पुट करें तो हमारे पास आ जाता है zero plus c minus one into x का square plus four x minus four equal to zero, ठीक है। हमने इक्वेशन नंबर ए में ज़ीरो पुट कर दी, एम, एम को ज़ीरो पुट कर दिया। अब आपके पास इस गिवन इक्वेशन में सबसे बड़ी पावर कौन सी है एक्स की, एक्स की पावर टू, ठीक है। इस पर डिवाइड कर दें, डिवाइड बाय एक्स की पावर टू, तो ये बनेगा c minus one plus four over x minus four over x का square equal to zero. Again apply limit x approaches to infinity on both sides, तो ये बनेगा c minus one plus four बटा इन्फिनिटी ज़ीरो होगा और ये फोर बटा इन्फिनिटी भी ज़ीरो हो जाएगा, equal to zero. C minus one equal to zero, तो सी की वैल्यू क्या आ गई है वन, ठीक है। तो यहाँ से आपके पास y equal to m x plus c था, तो y is equal to m की वैल्यू ज़ीरो आई थी, c की वैल्यू वन आई थी। It means कि y is equal to one, और ये एग्जैक्टली वही इक्वेशन आई है जो हमारे पास पीछे हमने हॉरिजॉन्टल में निकाली थी, ठीक है। It means कि हॉरिजॉन्टल और स्लांट Asymptote में दोनों में सेम मेथड अप्लाई किया जा सकता है। तो अगर आप यही मेथड अप्लाई करेंगे तो इसमें आपके हॉरिजॉन्टल Asymptotes भी आ जाएंगे और स्लांट ऑब्लिक भी आ जाएंगे। अब यहाँ पे ये वाला जो Asymptote है इसको हम हॉरिजॉन्टल बोलेंगे क्योंकि इसमें एक्स इन्वॉल्व नहीं है, ठीक है। और इसका कोई भी ऑब्लिक Asymptote नहीं आ रहा, उसकी वजह यह है कि इसमें कोई ऐसी इक्वेशन नहीं आई जिसके अंदर एक्स आता हो, ठीक है। और अगर कभी ऐसा हो जाए कि हॉरिजॉन्टल या वर्टिकल Asymptote फाइंड करते हुए आपके पास जब आपने y को इन्फिनिटी अप्रोच करवाया था तो x की वैल्यू भी इन्फिनिटी आ जाए, या अगर आपके पास x approaches to infinity पे y भी इन्फिनिटी आ जाए, तो इसमें हमारे पास क्योंकि y को इन्फिनिटी अप्रोच करवाया था तो हम बोलेंगे the equation does not have any vertical asymptote, ठीक है। इसी तरह अगर x approach infinity करवाते हुए y की वैल्यू भी इन्फिनिटी आ जाए तो it does not have any horizontal asymptote, ठीक है। तो अगर कभी भी इन्फिनिटी आंसर आ जाए आपका तो आपके पास वो जो जोन सा Asymptote आप निकाल रहे हैं वो वाला Asymptote जो है वो नहीं होगा, ठीक है। इसको हम इंक्लाइंड Asymptote, जो तीसरा Asymptote है स्लांट बोला था जिसको हमने ये ऑब्लिक बोला था, इसको हम इंक्लाइंड Asymptote भी बोल सकते हैं क्योंकि ये थोड़ा सा झुका हुआ होता है, ठीक है।
अच्छा यहाँ पे एक बात आप देखें कि हमारे पास जो x था उसकी मैक्सिमम जो गिवन इक्वेशन थी हमारे पास, इसमें x की मैक्सिमम पावर कितनी थी? X की मैक्सिमम पावर थी टू, ठीक है? तो हमारे पास नंबर ऑफ़ Asymptotes कितने आते हैं कि हमारे पास पूरी इक्वेशन की जो डिग्री आ रही होती है, मींस कि पूरी इक्वेशन को अगर आप सिंप्लीफाई करें उसकी डिग्री डिग्री मींस कि अगर आप इसको क्रॉस में मल्टीप्लाई कर दें, यहाँ पे मैं करती हूँ तो ये आपके पास बनता है x square y is equal to x minus two की पावर टू। तो यहाँ पे ये डिग्री बन रही है इसकी टू और ये वन मिला के थ्री, ठीक है? तो टोटल नंबर ऑफ़ Asymptotes या तो तीन होंगे या फिर तीन से कम होंगे, इससे ज़्यादा नहीं निकलेंगे, ठीक है? तो एक हमारा ये वर्टिकल निकला था एक्स इक्वल टू ज़ीरो, फिर एक हमारा हॉरिजॉन्टल निकला था एक्स इक्वल टू वन, और हमारे पास जो इसका इंक्लाइंड एसिम्प्टोट था वो नहीं निकला, वो एग्जैक्टली वही निकल आया। It means कि हमारे पास दो Asymptotes हैं इसमें, ठीक है? नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर टेन है। फॉर एग्जांपल हम क्वेश्चन नंबर टेन कर रहे हैं, ठीक है? तो क्वेश्चन नंबर टेन में जब हमें Asymptotes निकालने हैं तो आपने अब ये देखें, ये ना ये जो ये जो इक्वेशन है ये इम्प्लिसिट है, इसमें हम y और x को सेपरेट नहीं कर सकते। तो हम इसमें क्या करेंगे कि इस गिवन इक्वेशन में y को m x plus c directly put करेंगे, वहाँ से m और c की वैल्यू निकालेंगे, ठीक है? पहले इसको सिंप्लीफाई करते हैं। एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर, इसको ओपन कर लें, x की पावर फोर प्लस वाई की पावर फोर माइनस टू, बल्कि इसको हम थोड़ा सा मज़ीद सिंप्लीफाई करने के लिए x square y square x minus y x plus y दोनों की पावर टू है, ठीक है, is equal to x square plus y square raise to power three. X square y square minus two x square x y x plus y a plus b का होल क्यूब हम ओपन करते हैं, ठीक है, a square a cube plus b cube plus three a square b plus three a b square. इसको मैं सिंप्लीफाई कर लूँगी। यहाँ पे हमने सिंप्लीफाई कर लिया है, ठीक है, और x की पावर के लिहाज से इनको तरतीब भी दे दी है, ठीक है। X की पावर जो जो कॉमन आती थी वो वाली पावर कॉमन ले ली है, ठीक है, और उसके बाद हमने इसको तरतीब दे दी है। अब इसमें सबसे पहले, अब ये क्योंकि इम्प्लिसिट इक्वेशन है तो we have to put X is equal to one and y is equal to m, ठीक है। तो यहाँ पे आपके पास जब ये x is equal to one और y is equal to m put करते हैं तो क्या आता है, x की पावर सिक्स है, वन की पावर सिक्स हो जाएगी, ये बना एम स्क्वायर माइनस वन, ठीक है। इसी तरह सब में पुट कर देंगे। अच्छा, इसके अंदर एक चीज़ पुट करने से पहले आप देखिएगा कि इसमें हमारे पास मैक्सिमम डिग्रीज़ कितनी आ रही हैं। ये यहाँ से अगर हम देखें तो इसकी डिग्री बन गई एट, ठीक है, ये भी एट, ये भी एट, ये सिक्स, सिक्स, सिक्स एंड सिक्स, ठीक है। तो यहाँ पे हमें फाई निकालने हैं। फाई मीन्स कि हम नाम दे देते हैं एक नए फंक्शन को फाई ऑफ, क्योंकि मैक्सिमम एट है तो हम उसको फाई ऑफ एट का नाम दे देते हैं, ठीक है। उसमें क्या होगा, सॉरी एम, उसमें ये होगा कि जहाँ जहाँ पे एट आ रही थी डिग्री उसमें हमने पुट करना है x is equal to one और y is equal to m। तो यहाँ से हमारे पास क्या बन रहा है, phi of m is equal to m square plus m raise to power six minus two m की पावर फोर, ठीक है। हमने सिर्फ एट वाली डिग्री में पुट किया जहाँ जहाँ पे एट आ रहा था। इसी तरह फाइव ऑफ सिक्स निकालते हैं। फाइव ऑफ सिक्स का मतलब है जहाँ जहाँ पे डिग्री सिक्स आ रही थी उसमें पुट करेंगे। क्या पुट करेंगे, सेम चीज़ x is equal to one and y is equal to m। तो ये हमारे पास आ जाता है माइनस वन माइनस एम की power six minus three. Now put phi eight of m equal to zero. तो ये आपके पास दोनों को बारी बारी ज़ीरो रख के एम की कीमतें निकालनी है अब हमें, ठीक है। एम स्क्वायर प्लस एम की power six minus two m की power four equal to zero. इसको सिंप्लीफाई कर लें, इसमें से एम स्क्वायर कॉमन ले लें, वन प्लस एम की four minus two m square equal to zero. इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं, m square equal to zero और एम की four minus two m square plus one equal to zero, ठीक है। तो यहाँ से हमारे पास m equal to zero और m equal to zero, ये दो वैल्यूज़ आ गई एम की। दूसरी साइड पे आपके पास एम स्क्वायर माइनस वन का होल स्क्वायर कंप्लीट हो रहा है। It means के m square minus one equal to zero दो बार आ रहा है, ठीक है। यहाँ से m square equal to one, m square equal to one, so m must be equal to plus minus one, plus minus one. आपने हर पॉसिबल सिचुएशन हर में इसको हल करना है। अब आपके पास जो वैल्यूज़ आ रही हैं एम की, वो कौन कौन सी आ रही हैं, zero, plus one and minus one, ठीक है। ये आपके पास एम की वैल्यू आ गई है by using this equation m phi of eight, ठीक है। सिमिलरली Put phi of six of m equal to zero. तो हमारे पास फाइव सिक्स में क्या आया हुआ था? फाइव सिक्स में हमारे पास ये वाली टर्म आई हुई थी। तो यहाँ पे अगर हम इसमें से माइनस को कॉमन ले लें पूरी इक्वेशन में से, तो हमारे पास क्या आता है, इसको हम सिंप्लीफाई करके लिखते हैं। पावर के लिहाज से पहले ले लें minus m six plus three m four m square minus one, ठीक है। इसमें से माइनस कॉमन ले लें तो आपके पास एम की power six minus three m की four three m square plus one, ठीक है। अब इसको अगर हम सिंपल फार्मूले में चेंज करें, एम क्यूब एम स्क्वायर की पावर थ्री, ठीक है, इसी तरह लास्ट पे हमारे पास वन की power three, a cube plus b cube plus three a plus three a b square, ठीक है। तो यहाँ पे माइनस था, ठीक है, तो ये सारे प्लस के हो गए। अभी आपके पास फार्मूला कंप्लीट हो रहा है एम स्क्वायर प्लस वन का होल क्यूब। तो यहाँ से हम ले लेंगे m square plus one whole cube equal to zero या m square plus one equal to zero, m square plus one equal to zero, m square plus one equal to zero, ठीक है। M square is equal to minus one और यहाँ से एम की वैल्यू जो है वो नहीं निकल रही, कोई रियल वैल्यू नहीं आ रही, तो इट मीन्स के not possible to find real value of m, ठीक है। एम की हम यहाँ पे रियल वैल्यू नहीं फाइंड कर पा रहे। सो नेक्स्ट अब हमारे पास एम की वैल्यूज़ आ चुकी हैं तमाम पॉसिबल वैल्यूज़। तो अब हमने नेक्स्ट सी की वैल्यू निकालनी है। तो सी की वैल्यू का फार्मूला है हमारे पास फॉर वैल्यू ऑफ सी, ठीक है। यहाँ पे वैल्यू ऑफ सी के लिए सी वन स्क्वायर बटा टू फैक्टोरियल या इन अदर वर्ड्स अकेला टू भी लिख सकते हैं, टू का फैक्टोरियल टू के ही बराबर होता है। सी वन फाइव, यहाँ पे अगर हम वन भी ले लें, c square over two into phi n का double derivative with respect to m plus c phi n minus one का सिंगल डेरिवेटिव एट एम और इसी तरह प्लस।
C raise to power zero phi n minus two of m equal to zero. अब यहाँ पे एन क्या है, मैक्सिमम पावर है जो आपने ली थी, तो मैक्सिमम आपकी एट डिग्री आई थी ना, तो ये आपके पास बन जाता है c square over two five eight का double derivative plus c phi seven dash of m plus c plus phi of six of m equal to zero. ठीक है, फाइव एट और सिक्स निकला था, सेवन निकला ही नहीं था, तो इसकी वैल्यू ज़ीरो होगी। तो अब हम इसमें डेरिवेटिव्स पुट करते हैं। फाइव एट का डबल डेरिवेटिव, अब फाइव एट क्या था हमारे पास, ये हमारे पास फाइव एट की वैल्यू है एम स्क्वायर प्लस एम की power six minus two m की पावर फोर। तो इसका पहला डेरिवेटिव क्या बनेगा, two m plus six m raise to power five minus eight m का क्यूब इक्वल टू ज़ीरो, या और इसके बाद सेकेंड डेरिवेटिव बनेगा two plus thirty m raise to power four minus twenty four m की पावर टू इक्वल टू ज़ीरो। ठीक है, तो हम यहाँ से ये वाली जो वैल्यू आपके पास डबल डेरिवेटिव आई है, यहाँ से इसको हम नीचे लिख देते हैं यहाँ पे, and it was thirty m raise to power four and twenty four m की पावर टू। ठीक है, इसी तरह नेक्स्ट हमारे पास सी और फाइव सेवन था ही नहीं तो ज़ीरो हो गया, और लास्ट पे फाइव सिक्स, फाइव सिक्स हमारे पास क्या आया था, ये फाइव सिक्स की वैल्यू है, इसको हम यहाँ पे लिख देंगे, this will be equal to zero. ठीक है, इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं, बल्कि सिंप्लीफाई से पहले इसमें बारी बारी एम की वैल्यूज़ पुट करें। पहली एम आई थी हमारे पास ज़ीरो, एम जब ज़ीरो था तो हमारे पास ये बनता है c square over two into two, बाकी सारा कुछ ज़ीरो हो गया, माइनस वन और ये भी ज़ीरो हो गया, इक्वल टू ज़ीरो हो गया, टू से टू कैंसिल हो गया, c square is equal to one आ गया। ठीक है, सी की वैल्यू आ गई प्लस माइनस वन। तो y हमारे पास था एम एक्स प्लस सी, तो यहाँ पे आपके पास m की वैल्यू क्या पुट की थी हमने, ज़ीरो, और c की वैल्यू प्लस माइनस वन आई है, तो y is equal to zero x plus one and y is equal to zero x minus one. ठीक है, तो y हमारे पास plus one and minus one आ जाता है।
ये दो Asymptote आ गए, ठीक है। अब इसी तरह हम नेक्स्ट करेंगे, m की वैल्यू को पुट करते हैं m equal to one और फिर इसी तरह m equal to minus one, ठीक है। Y m is equal to one पे c की वैल्यू आती है plus minus one by under root two, तो y आपके पास आ जाता है m क्योंकि वन पुट किया है x plus under root two and also y is equal to x minus one by under root two, ठीक है। ये हमारे पास ऊपर दो निकले थे, दो यहाँ पे आ गए। अब हम पुट करते हैं m is equal to minus one. So for m equal to minus one में भी हमारे पास यही दो इक्वेशंस आती हैं। So y is equal to one minus one, x plus under root two and are the asymptotes of given equation, ठीक है। ये हमारे पास गिवन इक्वेशन के Asymptotes आ जाते हैं। नेक्स्ट हमारे पास पोलर फॉर्म में Asymptotes हैं। पोलर फॉर्म में इक्वेशन किस तरह की होती है, r is equal to f of theta form होता है, ठीक है। अब r is equal to f of theta में आपको Asymptote किस तरह से निकालना है। Asymptote के लिए आपने सबसे पहले क्या करना है, put r is equal to r, whenever r approaches to infinity you have to find the value of theta, ठीक है, फाइंड थीटा। अब आगे हमारे पास दो फॉर्मूले हैं टोटल, ठीक है, जिनको हमने यूज़ करना है। सबसे पहले आपको यहाँ पे निकालना है ए या पी, हम पी नाम दे देते हैं। पी हमारे पास क्या है कि जो आपके पास थीटा वैल्यू आएगी, थीटा की फॉर एग्जांपल थीटा वन या थीटा टू वैल्यू आती है, ठीक है, तो आपने ये जो दो वैल्यूज़ आ रही हैं, ठीक है, इसके ऊपर आपने वैल्यू निकालनी है पी की, और पी की वैल्यू किस तरह से निकलेगी, the formula is r square d theta by d r, इसमें पुट करेंगे पी आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट आपके पास P is equal to r sine A minus theta, that is the asymptote, ठीक है। यहाँ से आपके पास Asymptote आ जाएगा इसका। तो अब सबसे पहले हम फॉर एग्जांपल क्वेश्चन करते हैं। पोलर फॉर्म के क्वेश्चंस आपकी बुक में क्वेश्चन नंबर थर्टीन से स्टार्ट हो रहे हैं। थर्टीन में हमारे पास आर क्या है, ए ओवर थीटा, ठीक है। अब आप यहाँ पे देखें आर की वैल्यू इन्फिनिटी कब होगी, जब आगे वाले टर्म में डिनोमिनेटर इक्वल टू ज़ीरो होगा। तो आप यहाँ पे पुट कर दें डिनोमिनेटर को इक्वल टू ज़ीरो, थीटा की वैल्यू क्या आ गई, ज़ीरो के बराबर, ठीक है। ये आपके पास आर था, यहाँ से आप निकालें d r by d theta, a theta raise to power minus one था, तो ये बन जाएगा आपके पास माइनस वन ए थीटा की पावर माइनस टू। क्लियर? हम यहाँ पे ये वाली वैल्यूज़ निकाल रहे हैं। तो इसमें फिर नेक्स्ट आपने क्या करना है, रेसिप्रोकल ले लेना है, r d theta by d r, ये आपके पास आया minus a over theta square, तो ये इसका रेसिप्रोकल क्या आएगा, minus theta square over a, multiply by r का स्क्वायर है ऑन बोथ साइड्स, तो ये आपके पास आ जाता है आर का स्क्वायर, यानी आर की वैल्यू ए ओवर थीटा थी, तो ए ओवर थीटा की power two into minus theta square over A, ठीक है। एक ए इस ए से कैंसिल हो रहा है, थीटा स्क्वायर से थीटा स्क्वायर कैंसिल हो रहा है, बाकी आपके पास बच रहा है माइनस का A. R square d theta by d r is equal to minus A. ये आपके पास क्या आ गया, पी। इसके ऊपर लिमिट अप्लाई करेंगे तो पी आ जाएगा। Apply limit theta approaches to, जो आपकी थीटा की वैल्यू आई थी, थीटा किसकी, किसके बराबर आया था, ज़ीरो के, तो theta approaches to zero r square d theta by d r, it is equal to P. यहाँ पे क्योंकि थीटा इन्वॉल्व नहीं है तो ये माइनस ए के इक्वल ही आ जाएगा, it means कि your P is equal to minus A, ठीक है। तो नेक्स्ट अब आपके पास for the value of asymptote you have to put P is equal to r sine, r sine, it is sorry alpha, some other alpha minus theta, ठीक है। पी की वैल्यू आई है माइनस ए, आर की क्या वैल्यू थी, आर जो क्वेश्चन में गिवन था वो a over theta sine alpha minus theta, ठीक है। इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं, ए से ए कैंसिल, ठीक है, minus theta is equal to sine alpha, alpha is the angle जो आपने ऊपर निकाला था, जो शुरू में निकाला था वो क्या था, ज़ीरो माइनस थीटा, ठीक है। तो minus theta is equal to sine minus theta, sine की प्रॉपर्टी है माइनस बाहर आ जाता है, so sine theta is equal to theta is the required asymptote, ठीक है। इस तरह से लिख लें इसको आप, या आप इसको यूँ भी लिख सकते हैं कि sine theta over theta is equal to one, ठीक है, दोनों तरह से लिखा जा सकता है। तो आपके पास this is the asymptote. Similarly अब क्वेश्चन नंबर एटीन देख लें। क्वेश्चन नंबर एटीन में हम कहते हैं कि r is equal to a over one minus cos theta. R कब इन्फिनिटी होगा, जब डिनोमिनेटर ज़ीरो हो जाएगा। So one minus cos theta equal to zero और यहाँ से cos theta equal to one आ जाता है, तो theta is equal to cos inverse of one. अब जब कोस या साइन या ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन आ रहा है जिसमें इनवर्स फंक्शन, तो उसमें आपने, अ, दो वैल्यूज़ तो निकालनी है, ठीक है, आपने टू पाई से पीछे पीछे जो वैल्यूज़ आती हैं वो सारी निकालनी है। तो कोस की वैल्यू वन कहाँ होती है, theta is cos is equal to zero और टू पाई, ठीक है, ये दो वैल्यूज़ आ गई।
So next we have to find derivative of the given function r. R हमारे पास है a over one minus cos theta. So हमने इसका डेरिवेटिव ले लिया, ठीक है। डेरिवेटिव में इसको ऊपर ले गया, minus one power rule apply किया एंड सो ऑन। ये d r by d theta आ गया। नेक्स्ट रेसिप्रोकल ले लेंगे, d theta by d r, it is equal to one minus cos theta का square over minus a sine theta. Next we have to multiply by r square. तो आर स्क्वेयर हमारे पास आ रहा है a over one minus cos theta, इसका भी स्क्वेयर और ऊपर वाली का भी square, one minus cos theta का square over minus a sine theta, ठीक है। ये दोनों टर्म्स कैंसिल हो गई, एक ए एक ए से कैंसिल हो गया। So r square d theta by d r is equal to minus a over sine theta, ठीक है। Now we have to apply limit P की वैल्यू के लिए, limit theta approaches to zero minus a over sine theta. जब आप यहाँ पे थीटा को ज़ीरो पुट करते हैं तो आंसर क्या आ जाता है, इन्फिनिटी आ जाता है, डज not exist, ठीक है। इसी तरह अगर हम पी पे लिमिट दूसरी अप्लाई करते हैं तो minus a over sine theta, यहाँ पे भी आंसर जो है वो ज़ीरो आ जाता है। So r is equal to a over one minus cos theta, दोनों केसेस में आंसर इन्फिनिटी आ रहा है, तो does not have any asymptote, ठीक है, इसका कोई Asymptote नहीं है। इसी तरह अगर आपको थीटा की वैल्यूज़ के लिए फॉर एग्जांपल क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, उसमें डिनोमिनेटर में कुछ भी नहीं है, सेवनटीन या क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में देख लें, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में हमें गिवन है r is equal to a cosecant theta plus b, तो आप इसको पहले डिनोमिनेटर वाले फंक्शन में चेंज कर लें। हमारे पास ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन में हर फंक्शन का रेसिप्रोकल मौजूद है, ठीक है। तो ये आपके पास आ जाता है sine theta a plus b sine theta, ठीक है। अब यहाँ पे आपके पास आर अप्रोच करेगा इन्फिनिटी को if sine theta equal to zero हो जाएगा, so theta must be equal to zero और पाई, ठीक है। ज़ीरो पे या पाई पे ये जो है थीटा जो है वो हमें साइन थीटा जो है वो ज़ीरो देता है, ठीक है। तो नेक्स्ट अब आपको क्या करना है, अगेन डेरिवेटिव लेना है, डेरिवेटिव के बाद रेसिप्रोकल, पावर स्क्वायर के साथ मल्टीप्लिकेशन एंड then limit, ठीक है। तो आपके पास ये आ गया। इसी तरह आप क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देखें, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी में है r e raise to power theta minus one is equal to a e raise to power theta plus one. तो r is equal to a e की पावर थीटा प्लस वन बटा ई की पावर थीटा माइनस वन, ठीक है। आर अप्रोच करेगा इन्फिनिटी को if denominator is equal to zero.
तो हम यहाँ पे कहते हैं फिर e raise to power theta is equal to one या e raise to power theta e की पावर ज़ीरो के बराबर है। थीटा की वैल्यू क्या हो गई? ज़ीरो ठीक है? और आगे सिमिलर मेथड से हम इसको सॉल्व करेंगे। Now you have to complete this exercise.